Hello and welcome everyone to the online learning platform of Selection Mentor. हम लोगों की जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सीरीज चल रही है, हम लोग उसी में आगे और प्रश्नों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो देरी ना करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ आप सभी लोग हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करिए और ज्वाइन करिए, ताकि आप लोगों को अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चंस और जो भी आपकी क्वेरीज हों वो सभी सॉल्व की जाए। तो साथ ही साथ यहाँ पर टेलीग्राम जरूर नोट डाउन कर लीजिए, selection mentor कानपुर के नाम से जो है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग देखें, साथ ही साथ आप लोग सोशल नेटवर्क साइट पे भी आगे क्या कर सकते हैं, आगे ज्वाइन कर सकते हैं। तो देरी ना करते हुए चलते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न की तरफ। सेलेक्ट द मिसमैच्ड, यानी कि जो असुमेलित है उसका हमें क्या करना है, चयन करना है कि आखिर कौन सी ऐसी चीज है जो कि सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शंस है यहाँ पर मलेरिया, मलेरिया जो कि एक बीमारी है और ये किसके द्वारा होती है, तो प्रोटोजोआ लिखा हुआ है। टिटेनस ये आपका किसके द्वारा होता है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है बैक्टीरिया के द्वारा, यानी कि जीवाणु के द्वारा, ठीक है। प्लेग यहाँ पर लिखा हुआ है कि वायरस के थ्रू होता है, और कालाजार जो है ये भी यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रोटोजोआ से है। तो इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है, यानी कि असुमेलित है, मिसमैच्ड है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए, जो हम लोग डिस्कस करते हैं कि जो प्रोटोजोन्स इन्फेक्शन है, यानी कि प्रोटोजोआ द्वारा जनित रोग हैं, उनकी अगर हम लोग बात करें तो उसका शॉर्ट ट्रिक क्या था, उसका शॉर्ट ट्रिक है कि पापा काम पे सोते हैं, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक क्या था, पापा काम काम पे सोते हैं, ठीक है, काम पे सोते हैं। तो यहां पर अगर देखें तो पापा रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, पायरिया को। काम में का है क्या, तो काला आजार, ठीक है। और मां से क्या है, मलेरिया है। पे से है डिसेंट्री यानी कि पेचिस, जिसको अमीबी पेचिस भी कहते हैं, और सोते हैं यानी कि स्लीपिंग सिकनेस यानी कि निद्रा रोग। तो ये यहाँ पर दोनों जो है ये प्रोटोजोन्स इन्फेक्शन है। तो मलेरिया जो है किसके द्वारा होता है, तो प्रोटोजोआ के द्वारा, जो पैरासाइट है उसको हम लोग कहते हैं प्लाज्मोडियम, ठीक है। और वहीं जो कालाजार है, तो कालाजार जो है ये भी आपका किसके द्वारा होता है, तो प्रोटोजोआ के द्वारा। तो ये दोनों तो बिल्कुल सही हैं, ठीक है। अब टिटनेस जो कि बैक्टीरिया लिखा है, तो टिटनेस की अगर बात करें तो टिटनेस जो है ये क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी नाम के बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु के द्वारा होता है। तो ये भी आपका क्या है, सही यहां पर दिया हुआ है। तो ये तीन ऑप्शन तो सही हो गए। अब बचा एक, तो हो सकता है वो गलत हो, हो सकता है ना भी हो। यहां पर देखें तो जो लिखा हुआ है प्लेग, प्लेग जो है ये लिखा हुआ है वायरल इन्फेक्शन से, जबकि ऐसा नहीं है। ये आपका पास्चुरेला पेस्टिस नाम के पैरासाइट से कॉज होता है, यानी कि बैक्टीरिया से कॉज होता है। तो ये वायरस ना होकर के यहाँ पर अगर होता बैक्टीरिया तो ये भी सही होता, लेकिन यहाँ पर पूछा क्या गया है, असुमेलित है, यानी कि जो सही मेल नहीं खा रहा है, तो इसलिए जो राइट आंसर होगा वो आपका इसके लिए क्या होगा, जो असुमेलित है वो है सी ऑप्शन, यानी कि प्लेग और वायरस। ठीक है, जबकि प्लेग होता है किससे, बैक्टीरिया से। अगला प्रश्न है हमारा, female Aedes aegypti is the carrier of which disease. अब देखो यहां पर फीमेल एडीज एजेप्टाई यानी कि ये क्या है, अब पहली चीज तो ये फीमेल एडीज एजेप्टाई है क्या, बहुत से आप में से लोग होंगे ये है क्या, ये फीमेल तो समझ में आ गया कि मादा है, लेकिन एडीज एजेप्टाई क्या है? तो बेटा जो एडीज एजेप्टाई होता है ये आपका क्या है, एडीज एजेप्टाई ये मच्छर की एक प्रजाति है, ठीक है। और मोस्टली जो फीमेल मॉस्क्यूटोज होते हैं वही ब्लड सकिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको एग लेइंग करना होता है, अगली पीढ़ी की चिंता होती है, बच्चों की चिंता होती है, ठीक है, अगले पीढ़ी को लाना होता है, इसलिए ये लोग ब्लड सकिंग करती हैं। तो फीमेल एडीज एजिप्टाई जो है ये आपका क्या है, एक फीमेल मॉस्क्यूटो है, यानी कि मच्छर की प्रजाति है। और इससे क्या फैलता है, ऑप्शन है आपके मलेरिया, कालाजार, डेंगू या स्लीपिंग सिकनेस। तो देखो मलेरिया की अभी हम लोगों ने बात किया था कि मलेरिया किससे कॉज होता है, तो आपका ये प्लाज्मोडियम से होता है, लेकिन इसका कैरियर कौन है, तो वो मॉस्क्यूटो है, और वो कौन सी है, तो मादा एनाफ्लीज, ठीक है, किसके द्वारा फैलता है, मादा एनाफ्लीज के द्वारा ये आपका जो मलेरिया है ये फैलता है, ठीक है। तो मलेरिया किससे फैलता है, तो मादा एनाफ्लीज के द्वारा फैलता है, ठीक है। अब काला आजार की बात करें तो काला यानी कि अगर हमारे आस पड़ोस में या कोई मित्र हमारा या कोई अगर हमारे घर परिवार में छोटे बच्चों को चिढ़ाना होता है जिनका कॉम्प्लेक्स जो है वो डार्क है, यानी कि डार्क कॉम्प्लेक्स है, तो हम लोग कह देते हैं कि करिया या कालू, ऐसे नाम होते हैं। वो कालू कहाँ खेलता है, तो मिट्टी में खेलता है। तो मिट्टी से याद रखिएगा कि मिट्टी को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, सैंड, और सैंड फ्लाई यानी कि जो आपका बालू मक्खी है उसके द्वारा कौन फैलता है, तो कालाजार फैलता है, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग बात करें स्लीपिंग सिकनेस, तो अफ्रीकन निद्रा रोग यानी कि अफ्रीकन सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस जो है ये आपका सी सी फ्लाई के द्वारा।
ठीक है, किसके द्वारा फैलता है? सीसी फ्लाई के द्वारा ये फैलता है। अब बचा क्या? डेंगू। डेंगू जो है ये किसके द्वारा फैलता है? तो जो एडीज एजेप्टाई है इसके द्वारा डेंगू फैलता है और इसी एडीज एजेप्टाई को ही क्या कहा जाता है? टाइगर मॉस्क्यूटो भी कहा जाता है। ठीक है, टाइगर मॉस्क्यूटो भी इसी को कहा जाता है। तो यानी कि टाइगर मच्छर, तो ये किसको कहते हैं? तो एडीज एजेप्टी को ही क्या कहा जाता है? टाइगर मॉस्क्यूटो कहा जाता है। तो इसलिए यहां पर जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी। ठीक, अगला प्रश्न है हमारा, world's world AIDS day is celebrated on, यानी कि विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस जो है ये आपका कब मनाया जाएगा? तो यहां पर देखा जाए ऑप्शंस है आपके 1 दिसंबर, 24 फरवरी, 29 सितंबर और 21 जून। 21 जून को हम लोग सभी लोग जानते हैं कि विश्व योग दिवस मनाया जाता है। अब जो एड्स है, एड्स क्या है? एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एक्वायर्ड, ठीक है, क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ठीक है, यानी कि ये आपका जो इम्यून सिस्टम है, ठीक है, ठीक है, इम्यून सिस्टम है यानी कि प्रतिरक्षा तंत्र है, उसको ये प्रभावित करता है। ठीक है, इम्यूनो डिफिशियंसी, ठीक है, इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ये एड्स का फुल फॉर्म है। ठीक है, क्लियर। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये जो एड्स है ये किसके द्वारा फैलता है? तो एड्स जो फैलता है ये हमारा ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, या यहां पर देखा जाए तो जो एचआईवी वायरस है ये आपका क्या होता है? ये आपकी कैटेगरी है रेट्रोवायरस की। ठीक है, यानी कि रेट्रो विषाणु की ये एक प्रजाति है। और यहां पर देखा जाए तो जो एड्स है ये हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को प्रभावित करता है और जो एड्स डे है, वर्ल्ड एड्स डे, ये मनाया जाता है 1 दिसंबर को, यानी कि 1 दिसंबर को। राइट ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है हमारा, In 2020 which of the following do not gain Nobel Prize of Physiology of Medicine, यानी कि 2020 में निम्नलिखित में से किसे चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज यानी कि नोबेल पुरस्कार नहीं मिला था? ऑप्शंस हैं आपके Michael Houghton, Charles M Rice, Harvey L Alter और लुइस ग्लक। ठीक है, तो यहां पर हम लोग देखें तो देखो बेटा 2020 में फिजियोलॉजी ऑफ मेडिसिन के लिए एक चीज याद रखिएगा, आप में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको क्या है, चावल बहुत प्रिय है।
ठीक है, चावल बहुत प्रिय होता है। और चावल की अगर हम बात करें, अगर बहुत चावल खा लिया, मान लीजिए बहुत भूख लगी, गले तक चढ़ा लिया, और बहुत ज्यादा अगर चढ़ा लिया तो आपका क्या होगा, पेट खराब होगा। और पेट खराब होगा तो आप क्या करने लग जाएंगे, हगटन करने लग जाएंगे, यानी कि दौड़ने लगेंगे। और जब बहुत दौड़ेंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से आपकी आंतों में और लिवर में इन्फेक्शन हो जाएगा, यानी कि संक्रमण हो जाएगा। और संक्रमण की वजह से क्या होगा, जब बहुत ज्यादा संक्रमण बढ़ गया तो वो संक्रमण रूप ले लेता है किसका, तो अल्सर का रूप ले लेता है। और अल्सर हमारी आंतों में और कहां पर होता है, लिवर में होता है। ठीक है, आंतों में और लिवर में अक्सर अल्सर कॉज हो जाते हैं। ठीक है, क्लियर। और अल्सर जो लिवर में हो रहा है तो उसके बाद फिर निजात उसका करना पड़ता है, हमें दवाएं खानी पड़ती हैं। तो 2020 में जो नोबेल प्राइज है, चावल, चावल को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो राइस कहते हैं। तो चार्ल एम राइस को दिया गया, हगटन यहां पर मिल गया। ठीक है, तो जो आपका हगटन है, यहाँ पर माइकल हगटन, इनको भी नोबेल प्राइज मिला था। और अल्सर हो जाता है, यानी कि हार्वे एल अल्टर जो है, इन तीनों को फिजियोलॉजी ऑफ मेडिसिन के लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया। और किसके लिए दिया गया, यहां पर दो अंग बताए कि अल्सर कहां होता है, एक तो आपका लिवर में होता है यानी कि यकृत में होता है, और यकृत के अलावा अगर देखा जाए तो आंत में होता है। और ये लिवर के लिए इन्होंने स्टडी करी थी, एक दवा बनाई थी जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। तो इन तीनों को दिया गया और दिया किसको नहीं गया फिजियोलॉजी ऑफ मेडिसिन के लिए, तो लुइस ग्लिक को नहीं दिया गया, इनको दिया गया था। किसके लिए, इनको दिया गया था, इनको भी नोबेल प्राइज मिला है, लेकिन फिजियोलॉजी ऑफ मेडिसिन का नहीं दिया गया, इनको अर्थशास्त्र का दिया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कोबाल्ट 60 इज यूज्ड, यानी कि कोबाल्ट 60 का उपयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है। ठीक है, अब यहां पर देखें तो कोबाल्ट, कोबाल्ट हमारी क्या है, धातु, लेकिन यहां पर अगर हम बात करें कि कोबाल्ट 60 जो है ये आपका एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, यानी कि इसके अंदर रेडियो धर्मी, रेडियो धर्मिता की इसके अंदर क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है, लक्षण होते हैं। और कोबाल्ट 60 जो है ये आपका रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, समस्थानिक है कोबाल्ट का। तो किस किस बीमारी के उपचार के लिए रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का यूज किया जाता है? ऑप्शंस हैं आपके कैंसर, एड्स, सार्स या कोविड 19।
तो कोविड 19 के टेस्ट के लिए आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर हम लोग किसका किसका करते हैं, एक तो आरटीपीसीआर करते हैं और दूसरा किट से होता है। सार्स जो है ये सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है, यानी कि श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारी है। और इसमें अगर देखा जाए तो यही आपका अपग्रेड होकर के कोव टू, सार्स कोव टू जो है ये भी बहुत ही घातक बीमारी है। एड्स के बारे में पता ही है आपको, पहले डिस्कस कर चुके हैं। और इन तीनों के उपचार के लिए रेडियोधर्मी समस्थानिक का इस्तेमाल नहीं किया जाता। और हम लोग कैंसर के उपचार के लिए क्या करते हैं, हम लोग देते हैं कीमोथेरेपी, ठीक है। क्या देते हैं, कीमोथेरेपी दी जाती है। और कीमोथेरेपी में किसका इस्तेमाल किया जाता है, कोबाल्ट 60 का। तो किसके उपचार के लिए, तो कैंसर के उपचार के लिए इसका उपयोग किया जाता है। राइट ऑप्शन आपका ए होगा। अगला प्रश्न है हमारा, हु डिस्कवर्ड हाइड्रोजन? हाइड्रोजन की खोज किसने की? अब देखो बेटा, हाइड्रोजन जो होता है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण तत्व है, हमारे आवर्त सारणी का पहला तत्व है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है, लेकिन अगर आप लोग बात करें कि हमारे ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तो भी आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन। और अगर हम पूछे कि, कि जो आपका पॉल्यूशन फ्री फ्यूल होता है, यानी कि पॉल्यूशन फ्री यानी कि प्रदूषण रहित ईंधन या स्वच्छ ईंधन यानी कि साफ ईंधन किसको कहते हैं, तब भी आंसर आपका क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। और हाइड्रोजन को आवारा तत्व भी कहा जाता है और ये सभी प्रश्न पूछे गए हैं। तो हाइड्रोजन की अगर बात करें तो हाइड्रोजन की डिस्कवरी यानी कि किसने खोजा था हाइड्रोजन को, ऑप्शंस हैं आपके Henry Cavendish, Joseph Priestley, C W Scheele और रदरफोर्ड। तो यहां पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि हाइड्रोजन की डिस्कवरी की थी एच कैवेंडिश यानी कि हेनरी कैवेंडिश ने। जोसेफ प्रिस्टले और सी डब्ल्यू शीले ने ऑक्सीजन की डिस्कवरी की थी और रदरफोर्ड ने क्या खोजा था, प्रोटॉन की खोज की थी और न्यूक्लियस यानी कि नाभिक की खोज की थी। तो यहां पर जो सही उत्तर होगा वो ए होगा। अगला प्रश्न है आज का हमारा, Which of the following is known as dry ice? निम्न में से किसको शुष्क बर्फ के रूप में जाना जाता है? अब देखो बर्फ, अब बर्फ को अगर हम लोग पकड़ते हैं तो हमारे हाथ हो जाते हैं गीले, तो वो तो बर्फ जो है वो तो आपका क्या हो गया, वो तो शुष्क बर्फ नहीं होगा।
ठीक है, अब शुष्क बर्फ का इस्तेमाल की अगर बात करी जाए तो बेटा इसका यूज कहाँ किया जाता है? जब हमें कराना होता है क्या? आर्टिफिशियल रेन। आर्टिफिशियल रेन यानी कि इसको हम लोग कहते हैं कृत्रिम वर्षा। ठीक है, क्या कहते हैं? कृत्रिम वर्षा कहते हैं। और जो कृत्रिम वर्षा है यानी कि आर्टिफिशियल रेन है, इसके लिए क्या किया जाता है बेटा कि जो हमारे बादल होते हैं, बादल तो बन रहे हैं लेकिन बारिश नहीं हो रही है, इसके लिए क्या किया जाता है कि जो हमारा प्लेन यानी कि वायुयान है या हेलीकॉप्टर है, उसके द्वारा क्या कर दिया जाता है कि ड्राई आइस को इनके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया जाता है, यानी कि फैला दिया जाता है, जिसकी वजह से बादलों में ज्यादा ठंडे हो जाते हैं बादल और इनमें सीडिमेंटेशन यानी कि अवसादन की प्रक्रिया हो जाती है और रेनफॉल होने लगता है, यानी कि वर्षा वृष्टि होने लगती है। लेकिन शुष्क बर्फ के इस्तेमाल की वजह से क्या बढ़ता है? हमारी ग्लोबल वार्मिंग यानी कि वैश्विक तापमान की वृद्धि होती है। और क्यों? ग्रीन हाउस इफेक्ट के बढ़ने के कारण, यानी कि हरित ग्रह प्रभाव करने के कारण। तो हरित ग्रह प्रभाव के लिए कौन-कौन से तत्व जिम्मेदार होते हैं? तो यहां पर आपको याद रखना है क्या? मीना का जलवा है। ठीक है, क्या याद रखना है? मीना का जलवा है। और हरित ग्रह प्रभाव के लिए यही जिम्मेदार है। मी यानी कि मेथेन हो गया ना, यानी कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हो गए, का यानी कि क्या हो गया? कार्बन डाइऑक्साइड, और जलवा यानी कि जल वाष्प यानी कि वाटर वेपर, और सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये सॉरी ये पांच घटक ऐसे होते हैं जो कि हमारा ग्रीन हाउस इफेक्ट हरित गृह प्रभाव का कार्य करवाते हैं, यानी कि इसको कॉज करते हैं। और यहां पर अगर उत्तर की बात करी जाए तो अब देखो यहां पर क्या-क्या दिया हुआ है। पीवीसी यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड, हम लोग जानते हैं कि पीवीसी एक प्लास्टिक का रूप है, पीवीसी कोटेड फिल्म आती है, वायर्स में होते हैं और तो और इवन पाइप्स आते हैं। चारकोल जो है ये कोयले के रूप में यानी कि ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जो कि एक्टिवेटेड चारकोल यानी कि जो आपका सक्रिय चारकोल है उसका इस्तेमाल दांतों को साफ करने के लिए, और बहुत से लोग जो जाते हैं ना काया पलट केंद्र, काया पलट केंद्र यानी कि ब्यूटी पार्लर, तो वहां पर देखा जाए तो फेस को क्लीन करने के लिए भी चारकोल का इस्तेमाल किया जाता है। पैराफिन जो है ये एक वैक्स है, वैक्स यानी कि जो मोम होती है वो पैराफिन है, ठीक है। तो ये तो नहीं होंगे, बचा क्या? सॉलिड CO2 यानी कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जिसको शुष्क बर्फ यानी कि ड्राई आइस कहते हैं, और CO2 की वजह से क्या होता है? ग्रीन हाउस इफेक्ट में बढ़ोतरी होती है और ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो इसका राइट आंसर होगा ए।
अगला प्रश्न है the pH value of pure water is, यानी कि शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। अब पीएच क्या है? पावर ऑफ हाइड्रोजन या कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोनियम आयन, यानी कि किसी भी विलयन में हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता कितनी है ये निर्धारित तो होता है उसके पीएच मान से। और पीएच सारणी दी थी एसपी सोरेनसन ने, जिसमें मान होता है शून्य से लेकर के चौदह तक। अगर किसी भी घटक का पीएच मान शून्य से सात तक है तो वो क्या होगा? एसिड होगा, यानी कि अम्ल होगा। और सात से चौदह है तो वो क्या होगा? बेस होगा, यानी कि क्षार होगा। अगर सात है तो उदासीन यानी कि न्यूट्रल होगा। और शुद्ध जल जो है वो हमेशा उदासीन होता है, इसका पीएच मान हमेशा कितना होगा? सात। अगर आपसे पूछा जाए कि जो समुद्री जल है यानी कि ओशियन वाटर है उसका पीएच मान कितना होता है, तो ओशियन वाटर का पीएच मान 8.4 होता है। ह्यूमन यूरिन, मानव मूत्र का पूछा जाए कि मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है तो छह होता है। और रक्त का पीएच मान कितना होता है तो 7.4 होता है। लेकिन यहां पूछा क्या गया है? शुद्ध जल यानी कि प्योर वाटर, तो इसका पीएच मान कितना होगा? तो न्यूट्रल यानी कि उदासीन मतलब सात होगा। यही राइट आंसर यानी कि सी है। अगला प्रश्न है how many isotopes of hydrogen have, hydrogen के कितने समस्थानिक होते हैं? तो हाइड्रोजन के समस्थानिकों की अगर हम लोग बात करें तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। एक तो कहलाता है प्रोटियम, जिसको हम लोग कहते हैं वन एच वन, दूसरा होता है ड्यूटीरियम यानी कि वन एच टू, और तीसरा होता है ट्राइटियम यानी कि वन एच थ्री। अब देखो आइसोटोप क्या होते हैं? जिन वो तत्व जिनके परमाणु क्रमांक तो समान हो लेकिन परमाणु भार क्या हो, भिन्न भिन्न हो, उनको क्या कहते हैं? आइसोटोप यानी कि समस्थानिक कहा जाता है। और हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक हैं? तो तीन समस्थानिक होते हैं। अब यही सीजीएल में एक प्रश्न पूछा गया था बेटा, क्या कि कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक ऐसा है जो आपका रेडियो सक्रिय होता है? तो कौन सा, प्रोटियम, ड्यूटीरियम या ट्राइटियम? तो याद रखना बच्चों कि ट्राइटियम जो है, ठीक है, ट्राइटियम जो है ये आपका क्या होता है? रेडियो सक्रिय होता है यानी कि रेडियो एक्टिव होता है। और ड्यूटीरियम से क्या बनाया जाता है? ड्यूटीरियम ऑक्साइड यानी कि डी टू ओ, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? भारी जल के रूप में जाना जाता है। और भारी जल का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में एज अ कूलेंट यानी कि शीतलक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, क्लियर है? तो अगले प्रश्न की तरफ हम लोग मूव करते हैं। The best type of coal is, यानी कि कोयले का सबसे अच्छा प्रकार कौन सा है?
एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट या पीट। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये सभी कोयले के प्रकार हैं। अब जो एंथ्रासाइट होता है, एंथ्रासाइट में आपका लगभग 95 से 98 परसेंट क्या होता है, कार्बन होता है। बिटुमिनस में कितना होता है, तो इसमें 80 टू 90 परसेंट क्या होता है, कार्बन की मात्रा होती है। लिग्नाइट में 70 से 80 प्रतिशत कार्बन होता है और पीट में आपका 55 से पैंसठ प्रतिशत क्या होता है, कार्बन होता है। तो इस आधार पर भी हम लोग बता सकते हैं कि सबसे अच्छी क्वालिटी का कोल क्या है, और कोयले की खदानों से ही हमें क्या मिलता है, डायमंड मिलता है, यानी कि हीरा मिलता है। और यहाँ पर देखा जाए तो जो एंथ्रासाइट है, it is the best quality of coal, लेकिन ये बहुत कम मिलता है। ऐसा नहीं कि हर जगह इसी का भंडार है, इसकी मात्रा कम है। और जो सर्वाधिक मात्रा में भारत में भी पाया जाता है वो है आपका बिटुमिनस। ठीक है, तो सबसे अच्छी क्वालिटी यानी कि उत्तम गुणवत्ता का कोल क्या है, वो एंथ्रासाइट, क्योंकि इसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा ज्यादा है। तो इसकी जो कैलोरिफिक वैल्यू है यानी कि जो इसका ऊष्मीय मान होता है, कोई भी ईंधन होगा तो उसकी गुणवत्ता हम लोग ऊष्मीय मान के आधार पर निर्धारित करते हैं। तो जो ऊष्मीय मान है यानी कि जो इसकी कैलोरिफिक वैल्यू है, इसकी अगर बात करें तो ऊष्मीय मान सबसे ज्यादा इन सारे कोयले में किसका होता है, तो एंथ्रासाइट का होता है। तो A is the right answer. अगला प्रश्न है द टीयर गैस इज. अब देखिए कि कहीं पर भी आप लोग इकट्ठा हो जाते हैं, कहीं पर अनशन करने बैठ जाते हैं, उपद्रव काटते हैं, तो अक्सर आर्मी मैन और पुलिस वाले क्या करते हैं, आंसू गैस के गोले छोड़ देते हैं। तो वो आंसू गैस में कौन सी गैस होती है, आपका meth ammonia, nitrous oxide, methane या कार्बन मोनोऑक्साइड। तो जिस गैस की वजह से आंसू निकलने लगे, जब भी कभी आप लोग बेटा पब्लिक टॉयलेट, सुलभ शौचालय के आसपास से निकलते हो तो एक बहुत ही तीक्ष्ण बदबू आती है। ठीक है, क्यों आती है? क्योंकि हमारे यूरिन में क्या होता है, यूरिक एसिड और यूरिया होता है, यूरिया प्रेजेंट होता है, यूरिक एसिड नहीं, यूरिया उपस्थित होता है, और यही यूरिया ऑक्सीडाइज्ड होकर के क्या बना लेता है, तो अमोनिया बना लेता है। अगर आप पब्लिक टॉयलेट में बहुत गंदगी है और आप वहां खड़े हैं तो आपके आंसू निकलने लगेंगे। वैसे इंडिया में तो सुलभ शौचालय का इस्तेमाल बहुत कम ही होता है, जहां खाली जगह देखी वहीं शुरू।
एक ने शुरू किया तो दस और आ जाएंगे, एक साथ नहीं, अलग अलग। तो यहां पर देखा जाए तो जो टीयर गैस होती है उसमें अमोनिया होती है, जबकि जो लाफिंग गैस है, जिस गैस को सूंघने से आपको हंसी आए तो N2O होता है, यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड, NO2 मत लगाइएगा। मीथेन जो है ये दलदली इलाकों में सड़न की जो बदबू आती है या धान के खेतों में से सड़न की जो बदबू आती है वो मीथेन की वजह से आती है। या नाले की गैस कौन सी है तो मीथेन है। और जो CO2 है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की अगर बेटा हम लोग बात करें, यानी कि CO2 की अगर बात की जाए तो जो हमारा CO2 होता है ये CO है, ये आपका मनुष्य के लिए जहरीली गैस होती है। तो टीयर गैस में अमोनिया होती है। नेक्स्ट है आपका the stock of thorium is found in which soil of India, यानी कि थोरियम का भंडार भारत में किस मिट्टी में पाया जाता है? तो भारत में मोनोजाइट सैंड, एलुवियल लैटराइट या एयर्ड सॉइल, यानी कि यहां पर देखा जाए तो जो मोनोजाइट मिट्टी है, और ये कहां पाई जाती है? जो हम लोगों का दक्षिण भारत का क्षेत्र है, और दक्षिण भारत के क्षेत्र में यहाँ कॉर्नर पर, यानी कि जो आपका पश्चिमी घाट का क्षेत्र है, यहाँ पर एक राज्य है जिसको हम लोग क्या कहते हैं? केरल। तो केरल में कौन सी मिट्टी का ज्यादा भंडार है? तो मोनोजाइट सैंड का, और यहीं पर आपका क्या पाया जाता है? थोरियम पाया जाता है। ठीक है, तो मोनोजाइट मिट्टी में थोरियम पर प्रचुर मात्रा में होता है। अगला है hematite is the ore of, hematite किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम, आयरन, सोडियम या कैल्शियम। तो हेमेटाइट की बात की जाए तो हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, आयरन पायराइट, ये सभी किसके अयस्क हैं? तो लौह के अयस्क हैं। और लोहा किस अयस्क में सबसे ज्यादा होता है? तो मैग्नेटाइट में होता है। ठीक है, तो हेमेटाइट किसका अयस्क है? आयरन का है। अगला प्रश्न है हमारा bauxite is the ore of, bauxite किसका अयस्क है? तो बॉक्साइट, कोरंडम, क्रायोलाइट, फेल्सपार, ये सभी बेटा किसके अयस्क हैं? तो ये सभी आयरन के अयस्क हैं, या आयरन के नहीं एल्यूमिनियम के। और एल्यूमिनियम हल्की और मजबूत धातु है, इसीलिए अगर देखिए तो इसका इस्तेमाल प्लेन को बनाने के लिए किया जाता है, एल्यूमिनियम को बनाने के लिए किए, प्लेन को और रॉकेट को, और साथ ही साथ सैटेलाइट्स में भी इसका यूज किया जाता है। ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है which one of the following is not a silver, निम्न में से कौन चांदी नहीं है? तो चांदी ruby silver, horn silver, German silver या सभी आपके चांदी हैं। तो यहां पर देखें तो रूबी सिल्वर और हॉर्न सिल्वर ये दोनों क्या हैं? चांदी के अयस्क हैं, यानी कि सिल्वर के ओर हैं। लेकिन जो जर्मन सिल्वर है बेटा ये आपका क्या है? ये एक मिश्र धातु है। ठीक है, और इसमें चांदी की मात्रा बिल्कुल नहीं होती, इसलिए जो सही आंसर होगा वो है C, German silver is not a silver. उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये सीरीज अच्छी लगी होगी, तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि अगले वीडियोस के Notification आपको प्रॉपरली मिलते रहें और आपकी तैयारी बहुत अच्छी होती रहे। धन्यवाद।